मेरे पास आप सभी के इतने प्यारे प्यारे, इतने खूबसूरत अनुभव आए हैं कि बस मेरा मन चाह रहा है कि मैं जल्दी जल्दी आप सभी के साथ ये सभी अनुभव शेयर करूँ। हर अनुभव एक से एक खूबसूरत है और सबसे अच्छी बात तो ये है कि ये जो अनुभव हैं, ये जो मेरी रिसर्च चल रही है, जो मैं मृत्यु के बाद की दुनिया को समझने की कोशिश कर रही हूँ, और उससे भी ज़्यादा खूबसूरत बात यह है कि जो अब तक की जो मेरी रिसर्च रही है, जो मैंने नतीजे निकाले हैं, उनकी सत्यता पर मोहर लगा रहे हैं। ये मेरे लिए बहुत बहुत मुझे खुशी देने वाली बात है, क्योंकि कोई भी इंसान जब अपना वक्त, अपना मेहनत किसी दिशा में डाल रहा होता है और उसे ये पता चलता है कि जिस दिशा में वो मेहनत डाल रहा है, अपना समय डाल रहा है, वो दिशा बिल्कुल सही है, वहाँ वो सही रास्ते पर चल रहा है, सही ज्ञान से कनेक्ट हो रहा है, तो ये बहुत ही एक आनंद देने वाली बात होती है जिसे मैं बहुत गहराई से फील कर रही हूँ। पिछली कड़ी में मैंने आपसे सविता जी के केस का जिक्र किया था, जिसका लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है, पर मैंने बाय मिस्टेक नाम गलत लिया था। उनका नाम सविता जी नहीं है, उनका नाम संगीता जी है। और आप लोग जो भी अनुभव मेरे साथ शेयर करते हैं, जब तक आप लोगों की परमिशन नहीं होती तब तक मैं आप लोगों की पहचान को गुप्त रखती हूँ। यदि कोई परमिशन देता है कि उसके सही नाम बताया जाए, उसकी विषय में बताया जाए, मैं तभी बताती हूँ। तो आज संगीता जी से मेरी बात हुई और संगीता जी ने मुझे परमिशन दी कि मैं उनके विषय में बता पाऊँ। तो संगीता जी, जिनके पास बेहद खूबसूरत और ढेर सारे उस मृत्यु के बाद की दुनिया से जुड़े हुए अनुभव हैं, जो उन्होंने मुझे भेजे हैं। सामने स्क्रीन पर जो आप फ़ोटो देख रहे हैं, जो कि आपको एक फ़िल्म का पोस्टर लग रहा होगा, ये संगीता जी के हस्बैंड की फ़ोटो है, क्योंकि संगीता जी के हस्बैंड हरीश जी एक सम्मानीय अभिनेता हैं और करिश्मा कपूर के साथ उनकी पहली फिल्म प्रेम कैदी, उस फिल्म के वो हीरो रहे हैं और भी उन्होंने कई फिल्मों में काम किया है। हरीश जी की पत्नी संगीता जी, उनके ये अनुभव हैं जो कि बेहद खूबसूरत हैं और जो कि बेहद ही उच्च स्तरीय आत्मा हैं। पिछली कड़ी, जिसका लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है, वो भी संगीता जी के अनुभवों पर, और जो मैंने फ़ोटोज़ शेयर करी थी पिछली वीडियो में, वो भी संगीता जी के भैया सचिन जी की और उनके पिताजी की फ़ोटोज़ थी। और जो सोल की फ़ोटो मैंने शेयर करी है पिछली कड़ी में, कई लोग कह रहे हैं कि वो फ़ोटो समझ नहीं आ रही कि वो काउच पे बैठे हुए हैं। तो देखिए, सोल की फ़ोटो इसी तरह से कैप्चर होती है। बहुत ज़्यादा, ये तो बहुत क्लियर है, इसमें तो बिल्कुल स्पष्ट दिख रहा है कि एक ऊर्जा दिखाई दे रही है ह्यूमन फॉर्म में, यहाँ तो फिर भी बहुत स्पष्ट है। बहुत कम केस होते हैं जहाँ इससे भी ज़्यादा क्लियर फ़ोटोज़ कैप्चर हो पाएँ, वो फिर कैमरे बहुत हाई क्वालिटी होते होंगे। लेकिन एक सामान्य मोबाइल से ली गई ये फ़ोटो है, अगर ये इतनी क्लियर आई है तो ये बहुत क्लियर है। ये जो फ़ोटो जो मैंने पिछली कड़ी में शेयर करी है, इस वीडियो में भी मैं शेयर कर रही हूँ, वो संगीता जी जो कि हरीश जी, अभिनेता हरीश जी की पत्नी है, उनके स्वर्गीय ब्रदर सचिन जी की है। पिछली कड़ी में हमने देखा कि किस तरह से ये प्रकृति कार्य करती है, कितना डीप है इस प्रकृति के कार्य करने का तरीका। देखिए अगर मैं अब आज मैंने ये पहचान आप लोगों के साथ क्यों शेयर करी, एक तो मुझे संगीता जी के द्वारा परमिशन मिली कि मैं उनके विषय में बता दूं, दूसरा मुझे मतलब जैसे मैं आप लोगों के साथ जो एक्सपीरियंस शेयर करती हूँ, अग जैसे कई लोगों को शिकायत रहती है कि आप विदेशी लोगों के एक्सपीरियंस शेयर करती हैं, तो नहीं, चाहे स्वदेशी हों चाहे विदेशी हों, मेरे लिए ये बात बिल्कुल मायने नहीं रखती, मेरे लिए सिर्फ सत्यता मायने मायने रखती है। तो हमने पिछली कड़ी में देखा कि किस तरीके से जो संगीता जी के नाना जी थे, जिन्होंने अपनी बेटी की जेठानी का कुछ देना था, तो उन्हें एक रीबर्थ लेना पड़ा और वो रीबर्थ में उन्होंने सिर्फ मुख्य रूप से यही कार्य किया। सैंतीस वर्ष की आयु में उनका स्वर्गवास हुआ, तो मुख्य रूप से उन्होंने जो देना था, तो नेक्स्ट बर्थ में वो उनकी ताई जी के रूप में थी, तो अपनी ताई जी का जो कर्जा उन्होंने देना था वो दिया और शायद इतना ही कार्य था उनका इस धरती पर, मकसद जो था वो क्लियर हुआ, जो कार्मिक अकाउंट था वो क्लियर हुआ और फिर उन्होंने आगे की अपनी यात्रा को शुरू किया। और जो उनकी मृत्यु है वो भी हमने देखा कि पहले भी गंगा घाट पे हुई, उसके बाद भी ऋषिकेश में हुई, यानी मृत्यु का जो मतलब तीर्थ यात्रा पर, तीर्थ स्थान पर मृत्यु, कुछ उसी तरह की अवस्था है। और सचिन जी ने जो अपनी ताई जी को देना था बस वो दिया है और दो महीने के अंदर ही उनका स्वर्गवास हो गया। तो जब वो ऋषिकेश में जब उनका स्वर्गवास हुआ तो उस समय संगीता जी का पुत्र भी उनके साथ था, तो उन्हें जब अटैक आया तो सबने कहा कि हॉस्पिटल लेकर चलते हैं। तो संगीता जी के पुत्र का कहना था कि नहीं, मेरे मामा जी का स्वर्गवास हो चुका है, उन, क्योंकि उन्होंने, उस बच्चे ने एक स्मोक जैसा कुछ उनके मुंह से निकलता हुआ देखा था। जैसे मैंने कई बार कहा है कि बच्चे और जो बहुत गहरे जिनके कार्मिक अकाउंट हैं या जो बहुत गहरे से अटैच हैं किसी व्यक्ति से, पवित्र आत्माएं हैं, वो देख पाती हैं, तो वो बच्चा देख पाया। लेकिन इस यहाँ तक का जिक्र तो मैंने पिछली कड़ी में भी किया था, डिटेल में जिक्र किया था, फ़ोटोज़ भी शेयर करी थी। अब मैं आगे बढ़ती हूँ। जब सचिन जी का स्वर्गवास हुआ तो उनके स्वर्गवास के लगभग पहले जो चार पाँच दिन होते हैं, जो संगीता जी का पुत्र था यानी सचिन जी का भांजा, जैसे कि मैंने कहा ना कि बच्चे की ग्रहण क्षमता काफ़ी अच्छी होती है इस इस मामले में, तो उनके पुत्र को अपने स्वर्गीय मामा जी से मैसेज मिलते रहे। बहुत सारे मैसेज बच्चे ने रिसीव किए। आगे आगे चलते चलते मैं इस केस का पूरा ज़िक्र करूँगी। ये मैं अभिनेता हरीश जी के पुत्र की बात कर रही हूँ, जो कि आज की तारीख में एक जाने माने वकील हैं। तो उनके पुत्र ने अपने स्वर्गीय मामा जी से बहुत सारे मैसेज रिसीव करे। क्यों? क्योंकि एक तो बच्चे का काफ़ी अच्छी बॉन्डिंग होगी अपने मामा जी से, दूसरा शायद वो रिसीविंग मोड में थे। तो एक बात जो बच्चे के मन में थी कि मृत्यु के बाद कुछ नहीं होता, मृत्यु के बाद शून्य, ये तो बहुत लोगों के विचार है कि मृत्यु के बाद शून्य होता है, कुछ नहीं होता है। तो उस बच्चे के भी ऐसे ही विचार थे। लेकिन उसके मामा जी ने स्वप्न के माध्यम से अपने भांजे को ये मैसेज दिया कि नहीं, मृत्यु के बाद शून्य नहीं होता है, नहीं होता है, इसीलिए तो आज मैं तुमसे बात कर पा रहा हूँ। ये एकदम क्लियर मैसेज था संगीता जी के ब्रदर का अपने भांजे को। तो ये जो मैसेज उनको मिले, बच्चा जो कम्युनिकेट कर पा रहा था, वो पहले उनकी मृत्यु के बाद के चार पाँच दिन थे। तो संगीता जी को कुछ फील हो रहा था कि कुछ अलग है, कि मतलब कुछ उन्हें अलग लग रहा था, वो कुछ महसूस कर पा रही थी। तो उन्होंने बच्चे से बार बार पूछा, बार बार पूछती थी कि बेटा क्या बात है, बेटा क्या बात है। तो उनका बच्चा शेयर नहीं करता था, उन्हें बताता नहीं था। लेकिन जब संगीता जी ने बहुत जोर डाला तो बच्चे ने आखिरकार बच्चे को बताना पड़ा और उसने बताया कि मम्मी, जब से मामा जी का स्वर्गवास हुआ है, मामा जी जैसे मेरे दिमाग में शब्द कौंधते हैं, मेरे सबकॉन्शियस माइंड के थ्रू मुझसे कम्युनिकेट करते हैं और मुझसे बहुत सारी बातें करते हैं। लेकिन मेरे मामा जी ने मुझसे ये भी कहा है कि मुझे परमिशन नहीं है, अगर आप इस बात को किसी को बताते हो कि मैं आपसे बात करता हूँ तो मैं आपसे बात नहीं कर पाऊँगा। तो बच्चा ने बताया क्योंकि मम्मी ने प्रेशर डाला, लेकिन उसके बाद बच्चे ने ये भी कहा कि पता नहीं अब मामा जी मुझसे दोबारा कम्युनिकेट करेंगे भी या नहीं करेंगे। और हाँ, ऐसा हुआ भी, क्योंकि जब उन्होंने अपनी मम्मी को बता दिया तो उनका कम्युनिकेशन बहुत कम हो गया, बहुत कम हो गया, बहुत ही कम, लेकिन फिर भी रहा। तो जैसे कि उन्होंने काफ़ी कुछ बताया, बच्चे को उसके स्कोर भी बताए। जैसे आप यहाँ पे देखिए कि कुछ रूल रेगुलेशन होते हैं, ये प्रकृति कुदरत ने ऐसी बनाई है कि आप भविष्य को नहीं जान सकते, आप पास्ट को नहीं बदल सकते, आप भविष्य को नहीं जान सकते, आप पानी पर नहीं चल सकते, कुछ नियम हैं। तो उन्हीं नियमों के तहत भविष्य की जानकारी आपको सिंबॉलिक रूप से दी जा सकती है, बहुत क्लियर, एकदम क्लियर सब कुछ स्पष्ट बता दिया जाए, ऐसे नहीं होता। तो जैसे कि बच्चे को उसके मैथ में क्या मार्क्स आने वाले हैं, क्या उसका स्कोर रहेगा, वो भी उसको बताया।
और भी बहुत सारी बातें उसने शेयर करी जो कि धीरे धीरे जैसे जैसे मुझे आ, मैं आपके साथ शेयर करती जाऊंगी, क्योंकि जो ये तीन चार कड़ियों में चलने वाली ये जानकारी है। तो एक दिन संगीता जी के पुत्र कहते हैं कि मुझे बिल्कुल क्लियर, जैसे मुझे आवाज़ आई एकदम क्लियर, जैसे मुझे मामा जी स्पष्ट बोल के बता रहे हैं कि आज नानी जी को बाहर जाने से रोको। तो जब ये मैसेज मिला आ, संगीता जी के पुत्र को, तो उन्होंने अपनी नानी को रोका कि नानी जी आज आप मंदिर मत जाओ, क्योंकि उनकी नानी जी मंदिर जाकर मेडिटेशन किया करती थी, तो आज आप मंदिर मत जाओ। तो उनकी नानी जी नहीं मानी, उन्होंने कहा अच्छा ठीक है मैं आपके साथ चलता हूँ। तो उन, उनकी नानी जी ने कहा हाँ ठीक है तू मेरे साथ चल। लेकिन बच्चा फिर अपने किसी काम में बिज़ी हो गया, थोड़ा सा उसको देर हो गया, तो उनकी नानी जी को जल्दी थी जाने की, तो उन्होंने बच्चे का वेट नहीं किया और वो अकेले ही चल चली गई। और जब वो अकेले ही मंदिर जा रही थी तो वो मंदिर तक पहुंच नहीं पाई। उससे पहले ही उनकी वो गिर गई, उन्हें बहुत गहरी चोट लगी पैर में, जिसके बाद उन्हें एक महीने का प्लास्टर भी चला और वो बिस्तर पर रही। तो जैसे कि उनके मामा जी उन्हें रोक रहे थे कि आज नानी जी को घर से बाहर मत जाने दे, लेकिन देखिए होनी भी बलवान होती है। आप कई बार हम सब, ये हम हमेशा नहीं होता ना कि हम अपने सबकॉन्शियस माइंड के मैसेज रिसीव कर पाएँ हमारे स्वर्ग, यही तो गड़बड़ है ना, यही तो यही तो मैं बार बार कहती हूँ कि हम सब के अंदर बहुत अच्छी इंट्यूशन पावर है। ऐसा नहीं कि चुनिंदा लोगों के अंदर है, सबके अंदर है। सिर्फ हमें अपने विचारों को शांत करना है, सिर्फ हमें अपनी ग्रहणशीलता बढ़ानी है, सिर्फ हमें हमारा फोकस क्लियर करना है। तो जिस दिशा में ऊर्जा जाएगी वहाँ से रिजल्ट मिलेंगे। तो जैसे कि इस केस में हुआ, नानी जी की होनी शायद बलवान थी, तो धोते को मैसेज भी मिले हैं क्लियर कट कि नहीं जाने दो नानी जी को, लेकिन फिर भी नानी जी गई और उन्हें चोट भी लगी, उनको प्लास्टर भी चढ़ा। इस इसी तरह का एक और केस भी है, वो मैं आपके साथ फिर शेयर करूँगी। तो यहाँ पर होनी बहुत बलवान रही, लेकिन होनी टल भी सकती थी। देखिए टल सकती थी। अब क्यों कहते हैं होनी बलवान है? होनी बलवान तब है ना जब हम, जो कि ज़्यादातर मामले में हम मैसेज रिसीव नहीं कर पाते, प्रकृति के इशारों को समझ नहीं पाते, इसलिए हम कहते हैं होनी बलवान है। तो लेकिन अब ये जो स्थिति है ये टल भी सकती थी अगर बच्चे की बात पर भरोसा किया गया होता और मा, जो मामा जी द्वारा मैसेज दिए गए थे वो मैसेज बच्चे ने जो दिए थे, नानी को रोका था, नानी रुक गई होती, नानी जी नहीं रुकी। तो अगर आपको कोई स्वर्गीय प्रियजन इस तरीके से, जैसे कि सचिन जी दे रहे हैं अपने भांजे को मैसेज, तो वो मैसेज अगर हमें मिल रहे हैं हमारे स्वर्गीय प्रियजनों द्वारा तो क्यों मिल रहे हैं? इसलिए मिल रहे हैं कि कुछ हद तक भविष्य हम बदल भी सकते हैं। देखिए, ऐसे ही कोई आत्मा आपको संपर्क करके कोई मैसेज नहीं देगी। यूजलेस है ना, यूजलेस है ना। अगर अगर होनी इतनी ही बलवान है, होनी वैसे बलवान है, क्यों? क्योंकि जैसे मैंने पूरी बात कही ना कि हम सहज बोध को, इंट्यूशन पावर को इग्नोर करके आगे बढ़ते हैं, लेकिन क्षमता होती है कई बार परिस्थितियों जो होने वाली है भविष्य में उनको बदलने की भी क्षमता हमारे स्वतंत्र कर्मों में होती है। इसीलिए तो सचिन जी द्वारा मैसेज दिए गए, अन्यथा दिए ही ना जाते। अगर यूजलेस होते तो दिए ही ना जाते। संगीता जी ने, अनुपमा जी ने इतने खूबसूरत अनुभव मेरे साथ शेयर करे हैं। मैं जल्दी से जल्दी आप सभी तक वो अनुभव पहुंचाऊंगी। मुझे बहुत अच्छा फील हो रहा है उन अनुभवों को आप सभी के साथ शेयर करते हुए। आप सभी से मेरी रिक्वेस्ट है कि इस ज्ञान कार्य को आगे बढ़ाने के लिए यदि आप किसी भी प्रकार से कोई सहयोग कर पाते हैं तो मुझे बहुत खुशी होगी, ताकि मैं इस कार्य को आगे बढ़ा सकूं। नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने इस वीडियो के पिछले भाग का लिंक शेयर किया है और अभी अगली कड़ी बनी नहीं है, जब बन जाएगी तो मैं अगली कड़ी का लिंक भी शेयर कर दूंगी। आप सभी पर।